सबसके शोगों में किसी के प्यामी की कहानी में अनवी को इंसाफ दिलाने का अब सभी कई ये जुन नया मिशन है इसमें बहुत सारी रुकावटे आती नजर आने वाली हैं कई सारी रुकावटे ये तो खुद मामा क्रियेट करते नजर आने वाले हैं क्योंकि वो किसी भी की यह सच बाहर आने नहीं दे सकते हैं और अप सुने में इप आ रहा है फैंस कि जहां पर अकास साहिब उनके भाय याने के अनवी के मामा के बारे में एक शब्द भी नहीं सुन सती है तो अब वह भी अनवी का मूब बंद करा की नजर आ सकती है किसी भी इबत पर यह नहीं चाहेंगी कि जो भी उनके भाई ने हरकत की है उसका पता किसी को भी पता चले especially राव साहिब को क्योंकि अगर इस बारे में राव साहिब को पता लग गया तो राव साहिब शायद चुप नहीं बैठेंगे और अगर जो बैट भी गए तो भी जिस तरह से जो अकर साहिब के भाई हैं यानि कि इशान के मामा वो भोसले कॉलिज से भी जुड़े हुए हैं तो कही न कही ये पूरी चीज घसित कर वहां भी पहुँच सकती है और अकर साहिब इस पूरे मामले को रफा दफा करने की पूरी कोशुश करती नजरा आने वाली हैं जब तक अनवी या अनवी की मा यानि की अस्मेता भोसले इस सच को सब के सामें नहीं रखेंगी तब तक सबी की बात पर कोई यकीन नहीं करेगा तो अब देखने वानी बात यह होगी फैंस की क्या इस बात का इशारा या हिंट इशान को भी मिलने वाला और क्योंकि इशान के सामने जब सच होता है तब उनके सामने ना तो कोई परिवार होता है ना ही कोई अपना होता है वो सच के साथ खड़े होती है तो क्या इस बार भी किसी न किती तरह से सभी शान को मना लेगी उनकी स्काथ खड़े होने के लिए जाने के लिए स्टाप्स के शो को मैं किसी के प्यार में को लगता देखते रही तरही मों को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले